उस दिन बड़े सवेरे जब श्यामू की नींद खुली तब उसने देखा, घर भर में कोहराम मचा हुआ है, उसकी काकी उमा एक कंबल पर नीचे से उपर तक एक कपड़ा ओड़े हुए भूमी शैन कर रही है और घर के सब लोग उसे घेर कर बड़े करुण स्वर में खाने लगे तब श्यामू ने बड़ा उपद्रव मचाया, लोगों के हाथों से छूट कर वह उमा के उपर जागे रहा, बोला, काकी सो रही है, उन्हें इस तरह उठा कर कहा लिये जा रहे हो, मैं न जाने दूँगा, लोग बड़ी कठिंता से उसे हटा पाए, काकी के आमा के यहां गई है, परन्तु असत्य के आवरण में सत्य बहुत समय तक छिपा न रह सका, आसपास के अन्य अबोध बालकों के मुह से ही वह प्रकट हो गया, यह बात उसे छिपी न रह सकी कि काकी और कहीं नहीं उपर राम के यहां गई है, काकी के लिए कई दिन तक लग इतर उसकी आर्दरता जैसे बहुत दिन तक बनी रहती है, वैसे ही उसके अंतस्तल में वह शोक जाकर बस गया था, वह प्राय अकेला बैठा बैठा शून्य मन से आकाश की ओर ताका करता, एक दिन उसने उपर एक पतंग उड़ती देखी, नजाने क्या सोच कर उसका हृद से और कहीं चले गए, श्यामू पतंग के लिए बहुत उतकंठित था, वह अपनी इच्छा किसी तरह रोक न सका, एक जगे खूटी पर विश्वेश्वर का कोट टंगा हुआ था, इधर उधर देखकर उसने उसके पास स्टूल सरका कर रखा, और उपर चड़कर कोट की ज ऑर डोर मंगा दो, देखो, खूब अकेले में लाना, कोई जान न पावे, पतंग आई, एक अंधेरे घर में उसमें डोर बांधी जाने लगी, श्यामू ने धीरे से कहा, भोला, किसी से न कहो तो एक बात कहूं, भोला ने सिरह ला कर कहा, नहीं, किसी से नहीं कहूंगा, श बोला श्यामू से अधिक समझदार था, उसने कहा, बात तो बड़ी अच्छी सोची परंतु एक कठिंता है, यह डोर पतली है, इसे पकड़ कर काकी उतर नहीं सकती, इसके तूट जाने का डर है, पतंग में मोटी रस्सी हो, तो सब ठीक हो जाए, श्यामू गंभीर हो गया, म वे उसे इस काम के लिए कुछ नहीं देंगे, उस दिन श्यामू को चिंता के मारे बड़ी रात तक नींद नहीं आई, पहले दिन की तरकीब से दूसरे दिन उसने विश्वेश्वर के कोट से एक रुपया निकाला, ले जाकर भोला को दिया और बोला, देख, भोला, किसी क मालूम न होने पाए, अच्छी अच्छी दो रस्सियां मंगा दे, एक रस्सी ओची पड़ेगी, जवाहिर भाईया से मैं एक कागज पर काकी लिखवा रखूंगा, नाम की चिट रहेगी, तो पतंग ठीक उन्हीं के पास पहुँच जाएगी, दो घंटे बाद प्रफुल वहाँ आगुसे, भोला और श्यामू को धमका कर बोले, तुमने हमारे कोट से रुपया निकाला है, भोला सक पका कर एक ही डांट में, मुख्रशे भी भी, मुख्रर हो गया ला था, बोला, श्यामू भाईया ने रस्सी और पतंग मंगाने के लिए निकाला था, विश्वे विश्वेश्वर हत बुद्धी होकर वही खड़े रह गए, उन्होंने फटी हुई पतंग उठा कर देखी, उस पर चिपके हुए कागज पर लिखा हुआ था, काकी